वेलकम टू नेक्स एक्जाम आज है तेन सितंबर 2020 और तेन सितंबर 2020 से करेंट पैस के जितने भी इंपोर्टन कुश्चिन मन सकते हैं सारे हमें इस वीडियों बिसक्स करेंगे और हर कुश्चिन से रिलेटेड इंपोर्टन फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए लास्ट वी मैं आपसे कुश्चिन भी पूछूँगा उसको आंसर आपको कमेंट बॉक्स हों बताना है आज किस वीडियो की पेडियो के डिसक्सिन से डाउलोड कर सकते हैं पेडियो आप हमारे टेलेग्राम गूर्प से डाउलोड कर सकते हैं टेलेग्राम गूरूप पर आपको सारे पेडियो पे एक साथ मिल जाएंगे और टेलिग्राम गुरूप का लिंक मैंने इस ब्रूप के डिस्क्रिश्म में दे दिया है तो आप उस लिंक पर कलिक करके टेलिग्राम गुरूप चाइन कर सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला कुशन है हाली में बेस सुनारियल दिवस कम मनाया गया है तो अभी 2 सितंबर को 200 नारियल दिवस मनाए गया तो इस कुछिन का बे अप्सिन सही है अब 200 नारियल दिवस यानि कि बर्ड कोकोनट डे ये मनाय क्यों जाता है तो नारियल के बारे में ध्यान और जागरुपता बढाने के लिए हर साल 2 सितंबर को ये 200 नारियल दिवस मनाया जाता है अच्छा 200 नारियल दिवस की बात है तो इसको मनाता कौन है तो एसिया प्रसांत नारियल समधा इसे मनाता है अचा नारियल के उत्पादन में भारत में कौन सा राजी सीर्स पर है ये कुशिन एकजाम में पूछा जाता है तो नारियल के उत्पादन में केरल इंडिया में टॉप पर है तो इस कुशिन से आपको एतनी जानकारी मिलती है आज किस वीडियो का हम टार्गेट रखते हैं 40,000 लाइक का तो अगर ये बेडियो आपको अच्छा लगता है helpful लगता है तब आप इस वीडियो को लाइक और सीर्ज जरू किया करो और मैं आपको भी बोलता हूँ अपको अपको अच्छी हो जाएगी नए शुशन है अपको अपको प्रत्वी अब लुकन उपग्रे लाउंच किया है तो अभी Space X ने एक प्रत्वी अब लुकन उपग्रे लाउंच किया तो इस कुश्चिन का से ओप्सन्स है ये अर्जेंटीना का एक सैटिलाइट है और इसको स्पेस एक्स ने लॉंच किया है स्पेस एक्स एलॉन मस्क की कंपनी है कली में आपको अधाय था टेसला के मालिक है एलॉन मस्क स्पेस एक्स के मालिक भी एलॉन मस्क है और एलोन मस्क अभी फेसुक के फाउंडर मार्क जुकरवर्ग को पेचे छोड़कर दुनिया के तेसरे नमबर के सबसे धन्य ब्यक्ति बन गए है नए शुशन है हाले में रक्षा मंतरी राजना सिंग किस देश की तेन दिवसी आदिकारे क्यात्रा पर गए है तो अभी हमारे रक्षा मंतरी राजना सिंग रूस के तेन दिवसी आदिकारे क्यात्रा पर गए है तो इसकुशन का बे ओप्षन सही है एक्चुन में रूस में अभी S.C.O. रक्षा मंतरियों की बैठक होनी है संगाई कोपरेशन और्गनाईशन की रक्षा मंतरियों की बैठक होनी है इसी में पार्टिस्पेट करने के लिए हमारे रक्षा मंतरी तेन दिवसी रूस की आत्रा पर गए है अब S.C.O. यानि की संगाई कोपरेशन और्गनाईशन हिंदी में कहें तो संगाई सयोग संगठन इसकी स्तापना कब होई 2001 में इसका हैड क्वार्टर कहां पर है बेजिंग में और इसके प्रजेंट टाइम पर सेक्रेटरी जरनर कौन है ब्लादिमीर नूरोब कौन है ब्लादिमीर नूरोब नएश कुशन है हाले में अमा सहर नामक मूबाइल एप किस राज सरकार ने लौँच की है तो अभी उडिसा गौवर्मेंट ने अमा सहर नामक एक मूबाइल एप लौँच की एक अमा सहर और दूसरा स्वच सहरॉडिसा। अब उडिसा में लॉंच होई तो ये है मैर्प में उडिसा। उडिसा की कैपिटल क्या है? भूपनेश्वर। उडिसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? नबील पठनायक। और उडिसा की गवर्नर कौन है? गनेशी लाग। अच्छ उडिसा दिवस या उतकल दिवस को मना जाता है तो उडिसा दिवस या उतकल दिवस ये एक अप्रेल को मना जाता है और उडिसा का जो हाई कोट है इसके चीप जस्टिस है अभी मुहम्मत रफीक उडिसा में मौ जीवन पहल और मौ प्रतिवा पहल सुरू हुई थी और उडि जी ने जानवरों के लिए अलग से फंड जारी किया था इसलिए पैटा ने इनको Hero to Animal Award से समाने किया अच्छा उडिसा में सत्कोसिया Tiger Reserve है Simlipal National Park है गैरमट Wildlife Century है और चिलका लेक है और चिलका लेक भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है ये भी याद रखना है अच्छा उडिसा में सबूज उडिसा पहल शुरू होई थी अभी सबूज उडिसा पहल ये किस लिए थी ये प्रक्षार उपड के लिए थी रजपर्ब या रजापर्बा ये भी उडिसा में मनाय जाता है और अभी नुआ खाई उट्सब मनाय गया था उडिसा में नुआ खाई उट्सब नुआ का मतलब होता है नया और खाई का मतलब होता है भोजन तो नुआ खाई उट्सब ये अभी उडिसा में मनाय गया था उडिसा में एक मदू बाबू पैंसन योजना चल रही है इसमें अभी ट्रांस जेंडर्स को भी सामिल कर लिया गया है उडिसा में अभी एक दुरलब पेले कलर का कचुआ पाया गया था और उसी टेम मैंने आपको उडिसा का राज की पसु बताया था उडिसा का राज की पसु क्या है? सामबर हिरन उडिसा में चैतर जात्रा महोट सब भी मना जाता है ये भी उडिसा में मना जाता है तो इतना आप उडिसा के बारे में याद रख़िए नेस शुशन है हाले में Dr. S. Padmavati का निधन हुआ है वे कौन थी तो Dr. S. Padmavati ये कार्डियोलोजिस्ट थी तो इस कुश्चिन का बे आप्सिन सही है ये थी Dr. S. Padmavati अब इनका नाम इंपोर्टेंट क्यों है क्योंकि ये भारत की पहली कार्डियोलोजिस्ट थी इनको God Mother of Cardiology का जाता है क्या का जाता है God Mother of Cardiology और अभी 103 साल की उमर में इनका निधन हुआ है नए शुशन है हाले में हिंदुस्तान से प्यार लिमिटेड के नए CMD कौन बने है तो अभी हेमन्त खत्री हिंदुस्तान से प्यार लिमिटेड के नए CMD बने हिंदुस्तान से प्यार लिमिटेड के नए CMD बने है हिंदुस्तान से प्यार लिमिटेड इसकी स्थापना कब होई 22 जून 1941 को और इसका हेड़कॉर्टर कहां पर है आंध्र प्रदेश के बिसाखा पठनम में नए शुशन है हाली में किस राज सरकार ने प्रतेग जिले में बिजले चोरी बिरोधी पुलिस स्थापित करने का निड़े लिया है तो अभी उत्तर प्रदेश कवर्मेंट ने हर जिले में बिजली चोरी बिरोधी पुलिस स्थापित करने का निड़े लिया वो बिजली से related होगी, तो हर जिले में इनको सापित किया जाएगा, अब उत्तर प्रदेश की बात है, तो ये है मैप में उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश की capital क्या है, लखनव, और लखनव किस नदी के किनारे स्थेत है, गोमती नदी के किनारे स्थेत, उत्तर अभी बाल स्रमिक बिद्या योजना शुरू होई थी बाल स्रमिक बिद्या योजना ये उत्तर प्रदेश में शुरू होई और बर्चुल अदालतों के जरिये सुनवाई करने वाला भारत का पहला राज्य बना था उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश में अभी जियो टेग क गोशना भी होई है उत्तर प्रदेश में हरबल रूड प्रोजेक्ट इसमें 800 किलोमेटर रूड के दोनों और हरबल पेड लगाए जाएंगे उत्तर प्रदेश का एक मंडवाडी रिल्वेस्टेशन है इसका नाम बदला गया है ये बाराडसी में है और इसका नाम बदल कि आप बनारस रिल्वेस्टेशन कर दिया गया है उत्तर प्रदेश में नबेन रोजगार चत्री योजना भी शुरू होई है और पूरे देश में मनरेगा के तहत रोजगार देने के मामले में उत्तर प्रदेश टॉप पर है पूरे देश में मनरेगा के तहत जितना भी रोजगार दिया गया है उसका 18% अकेले उत्तर प्रदेश में दिया गया तो मनरेगा के तहत रोजगार देने के मामले में उत्तर प्रदेश टॉप पर है और उत्तर प्रदेश में अभी गउ हत्या अधिनियम में संसुदन हुआ था उत्तर प्रदेश में कौन कौन से नेशनल पार्क है एक दुद्वा नेशनल पार्क है और एक चंद्र प्रवा नेशनल पार्क है उत्तर प्देश में कतर्निया घाट बाइल डाइब सेंचुरी भी है और उत्तर प्देश में पेले बीत टाइगर डिजर्ब भी है नेक क्यूशन है हाले में आई रिपोर्ट के अनुसार 2021 तक सबसे अधिक कर्ज का बोज किस देश पर होगा तो अभी Moody's Investor Service की एक रिपोर्ट आई है और इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 2021 तक सबसे अधिक कर्ज अपने देश भारत पर होगा तो इस कुशन का बे अप्शन सही है एक्चुल में होता क्या है गवर्मेंट किसी ना किसी के नाम पर लोन लेती ही रहती है तो अभी Moody's Investor Service की एक रिपोर्ट आई है और इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 2021 तक सबसे अधिक कर्ज का बोच अपने देश भारत पर होगा नए शुशन है हाले में किस बैंक ने होम उत्सब शुरू किया है तो अभी ICICA बैंक ने होम उत्सब शुरू किया होम उत्सब ये क्या है ये एक बर्चुल एकजीविशन होगी जिसमें जितने भी विल्डर हैं जितने भी प्रॉपर्टी डीलर हैं जो बहुत बड़े लेवल पर काम करते हैं वो अपनी प्रॉपर्टी को एकजीविशन में सो कर सकते हैं तो हो मुझे सब इसको शुरू क्या है ICICI बैंक ने अच्छा ICICI बैंक यह आप सुनते रहते हैं कई जगर लिखा भी देखते रहते हैं कभी आप ने देखा कि ICICI की फुलपम क्या होती है तो ICICI की फुलपम होती है Industrial Credit and Investment Corporation of India इसकी स्तापन काफ होई 1994 में इसका Headquarter कहां पर है? मुंबई में इसके Present Time पर CEO कौन है? संदेप वक्सी और इसके Present Time पर चेर्मेन कौन है? Grace Chandr Chaturvedi कौन है? Grace Chandr Chaturvedi Next Question है हाले में रास्ट मंडल खेल संग में फिर से किसे सामिल किया गया है? तो अभी Maldives को रास्ट मंडल खेल संग में बाहर हो गया था लेकिन अब इसको फिर से प्रास्ट मंडल खेल संग में सामिल किया गया है अब Maldives की बात है तो मैप में देखिए ये है Maldives Maldives की Capital क्या है? माले Maldives की Currency क्या है? Maldivian Rufia और Maldives के Present Time पर President कौन है? इब्राहिम मोहमत सोले अच्छा मैप में ध्यान से Maldives को देखिए ये जो आपको मैप में Maldives देख रहा है यहां से कुश्चन बनता है कि इंडिया और Maldives के बीच में कितने degree channel है? तो इंडिया और Maldives के बीच में 8 degree channel है नए शुश्चन है हाली में The Big Thoughts of Little Love नामक पुस्तक किसे ने लिखी है तो फिर निर्वाता करण जोहर ने The Big Thoughts of Little Love नामक पुस्तक लिखी तो इस कुश्चन का say options है ये जुडवा बच्चों की परवरिस पर-based एक book है और इसको करण जोहर ने लिखा है अच्छा इससे पहले करण जोहर ने अपने एक बायोग्राफी भी रिखी थी उसका नाम क्या था An Unsuitable Boy क्या था An Unsuitable Boy ने शुशन है हाली में डॉक्टर द्वारकानाथ कोटनिस की प्रतिमा का अनावरण कहां किया जाएगा तो अभी चेन में डॉक्टर द्वारकानाथ कोटनिस की प्रतिमा का अनावरण किया जाएगा तो इस कुशन का बेक अप्सें सही है अब ये कौन थे डॉक्टर द्वारकानाथ कोटनिस तो ये एक डॉक्टर थे और 1938 में जब दूसरा चैनीज जापन युद्ध हुआ था उस टैम पंच सदस्य एक डॉक्टर की टेम इंडिया से बेजी गए थी उसमें ये भी थे डॉक्टर द्वारकानाथ कोटनिस और इन्होंने बहुत बहतर काम किया था इसलिए अब इनकी प्रतिमा का अनावरण चीन में किया जाएगा नए सुषन है हाले में प्रेस ट्रस्ट आफ इंडिया यानि कि PTI PTI के नए अध्यच कौन बने है तो अभी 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 एक सरकार PTI के नए अध्यच बने तो इसकुशन का से अपसन सही है अभी तक अध्यच थे बिजय कुमार चोपडा लेकिन अब इनिके स्थान पर PTI के नए अध्यच बने है अभी एक सरकार ये हैं अभी एक सरकार और यही अब PTI के नए अध्यच बन गए है नए सुषन है हाले में एक भारत स्रेष्ट भारत कारिकरम के तहत उत्राखंड को किस राज से जुड़ा गया है तो अभी एक भारत स्रेष्ट भारत कारिकरम के तहत उत्राखंड को करनाटक से जुड़ा गया तो इसकुशन का बे ओप्सिन सही है उत्राखंड को करनाटक से क्यों जुड़ा गया एक चोग में आपको पता है उत्तराखंड में चिप को आंदूलन शुरू हुआ था चिप को आंदूलन और इसी से प्रभावित होकर करनाटक के उत्तर करनट जिले में अपिको आंदूलन शुरू हुआ तो दोनों सिमिलर हैं इसी लिए एक भारत स्रेष्ट भारत करकरम से उत्तराखंड को करनाटक से जोड़ दिया गया है अच्छा करनाटक के बारे में तो कली में आपको आता है आप उत्तराखंड को मैप में देखिए ये है मैप में उत्तराखंड उत्तराखंड की कैपिटल क प्रस्टी लॉंच हुआ था ये कुरोना वारेस के बारे में सटेक जानकारी देने के लिए था उत्राखण में बेरोजगार युबाओं के लिए होप पोर्टल शुरू हुआ और होप की फुलपम क्या थी? बारत का पहला लाइकेन पार्क ये भी उत्राखण में बोला गया है और उत्राखण की जो राज्जी क्रिकेट टीम है उसकी कोच बने थे वसेम जाफर को बने थे? वसेम जाफर और उत्राखण में ही बेस्ट टू इनर्जी पैल शुरू हुए थी बेस्ट टू इनर्जी पैल अच्छा इस्मृत्ती बन का उद्गाटन भी उत्राखण में हुआ है और एक अब तक की सबसे बड़ी तितलेक हो जी गई है उत्राखण में उसका नाम क्या था? गोल्डन वर्ड बिंग उत्राखण में हरेला पर्व मनाय जाता है उत्राखण में एक रंथाले लॉंच किया गया है एक रंथाले ये क्या था? उत्राखण में जितनी भी government और private universities हैं उनमें जो भी library हैं उन सब की books को A form में कर्मट करके यानि कि A books की रूप में बनाके एक पूरी की पूरी library बनाई गई है और उसका नाम है एक रंथाले है अच्छा उत्राखण में एक बहुती famous त्योहार मना जाता है उसका नाम क्या है? फूल देई त्योहार क्या नाम है? फूल देई त्योहार और उत्राखण में कौन सा नेशनल पार्क है? जिम कॉर्वेट नेशनल पार्क ये भारत का सबसे पूराना नेशनल पार्क है और इसका पूर नाम क्या है? हैली नेशनल पार्क नेक्स कुशन है हाले में C.B.D.T. के अध्यच प्रमूद चंद्रमूदी का कारिकाल कितने महां बढ़ाया गया है? तो C.B.D.T. इसकी फुल्पों क्या होती है? सैंडल पूर्ड और डिरेक्ट टेक्सिसन इसके अध्यच है प्रमूद चंद्रमूदी और इनका कारिकाल अभी 6 माईने के लिए बढ़ाया गया है तो इस कुशन का C.O.P.D.T. C.B.D.T. की स्ताफ़रा कब होई? 1924 में और इसका हेड़कॉर्टर कहां पे है? निउडेली में और इसके अध्यच तो यही है प्रमूद चंद्रमूदी और अभी इनका कारिकाल 6 माईने बढ़ा दिया गया है अब लाश्ट वीडियो के कुशिन का आंसर लाश्ट वीडियो में आपसे कुशिन पूछा था कि हाली में सेव प्लेन सेवा कहां सुरू की जाएगी? तो अभी गुजरात में सेव प्लेन सेवा सुरू की जाएगी तो इस कुशिन का बे उप्सें सही था और लगबग सभी इस्ट्रेंड ने इसका अंसर सही दिया मुश्ट इस्ट्रेंड ने इसके बारे में डेटेल में लिखा मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा कोशिन के बारे में आपको जितना जाद से जाद पता हो आप लिखा करो क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं बोलते अब आपके लिए आज को कोशिन हाले में दुनिया का सबसे बड़ा सूरूर ट्री कहां इस्तापित किया गया है चार उप्सन दिये गये हैं इनमें से आपको अपना आंसर बताना है और इसके अलाबा हम हमारे फेस्टूक पेज पर प्रेवेस एरे कुशन डेली पोश्ट करते हैं तो आप फेस्टूक पर नेक्स एक जाम सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी कन्फूजर भी डाउट एनी हजीटेशन डिस्कूस कर सकते हैं अच्छा आज किस वीडियो का आप टार्गेट जरू जरू याल रखना आज किस वीडियो का टार्गेट है 40 हजा लाइक का तो अगर ये बेडियो आपको अच्छा लगा है helpful लगा है तब आप इस वीडियो को लाइक और सेर जरू किया करो और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेट बॉट्चप और फेसुग गुरूप है उनमें आप इस वीडियो को सेर जरू कर दिया करो तो ये था आज का हमारा करेंट अपेस का वीडियो आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लेज कमेंट बॉक्स में जरू कर लेज़ा और अगर अभी तक भी आपने बारे इस चैनल को सब्कार नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरू कर लेजिए आपको इस चैनल से निश्चेती मदद मिलेगी जब बे आप से सब्सक्राइब करेंगे तो बरावर में एक बेल आइकन मन के आएगा आप उस बेल आइकन पर जरू क्लिक कर लेए जिससे के आपको डेली मौनिम के करेंट पैस की वीडियो मिलती रहे नेक्स्ट एक्जाम अलबेज विद यू थैंक्स पर वाचिंग